Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोग को बताऊंगी कि जो automatic washing machine का जो inlet filter होता है, जहां से पानी इंटर होता है मशीन के अंदर, उसको कैसे क्लीन किया जाता है, जो कि बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो आपने इस टैप को बंद कर देना है एंड then आपने इसको रिमूव कर लेना है। लेकिन सबसे पहले मैं कवर ओपन करूँगी क्योंकि मेरी मशीन को ऊपर से कवर है, तो इसको हम ओपन करेंगे तभी वो जो है ना उतरेगा। ठीक है जी, यहाँ से इसको खोल कर आपने ईज़िली इसको उतार लेना है। बहुत आसान सा तरीका है। टैप इसलिए बंद किया था ताकि पानी बह ना जाए, मतलब आपकी मशीन ना ख़राब हो जाए। ओके जी, इसको कर देंगे साइड पर और कवर को हटा देंगे अब। अच्छा, यहाँ से इसकी जो वायर है उसको भी आप साइड में कर दीजिएगा एंड then अच्छे से इसका आपने कवर नीचे कर लेना है। ठीक है जी, अब ये बिल्कुल जो है ना ज़ाहिर हो गया है साफ़ करने के लिए, क्योंकि मैं जो है ना इसको साफ़ करती रहती हूँ तो इस वजह से इतना गंदा नहीं है, लेकिन फिर भी इसको साफ़ करना चाहिए क्योंकि एक महीना हो गया होगा इसको क्लीन किए हुए। और लोग इसको ना यहाँ से पकड़ के बाहर निकालते हैं, जो कि मैंने भी दो बार ऐसा किया था तो ये तीसरी बार में टूट गया था। ठीक है, इसकी एक साइड टूटी हुई है, अगर मैं इसको फोर्सफुली निकालूंगी भी तो हो सकता है दूसरी साइड भी टूट जाए और ये फंस जाए अंदर। इसलिए मैंने सोचा है कि इसको यहीं पर क्लीन करूँगी, बाहर नहीं निकालूंगी। तो चलें अपना सॉल्यूशन बनाते हैं जिससे इसकी क्लीनिंग होगी। सबसे पहले आपने विनेगर लेना है और एक कोई भी पुराना टूथब्रश और ऑब्वियसली एक बाउल तो है ही है, और यहाँ पर ये बेकिंग सोडा है, not baking powder but baking soda जो हम पकौड़ों में यूज़ करते हैं। इसके मैंने मतलब वन टीस्पून मैंने ऐड कर दिया क्योंकि इतना मैला नहीं था ना वो फ़िल्टर। और यहाँ पर जी दो टीस्पून मैं इस विनेगर के ऐड करूँगी और इसको जो है ना मिक्स करके अच्छे से हम मतलब क्लीनिंग कर सकते हैं मशीन के किसी भी पार्ट की। ये बहुत अच्छा क्लीनिंग एजेंट है। बेकिंग पाउडर हो गया, सोडा हो गया या फिर ये विनेगर हो गया, ये तीनों बहुत कमाल की चीज़ें हैं। ठीक है जी, तो अच्छे से इनका आप पेस्ट बना लेंगे इन दोनों चीज़ों का। इसकी सफाई से बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। एक तो ये कचरे से पाक हो जाती है मशीन, मतलब कचरा तो वैसे ही फ़िल्टर में जमा होता है और साथ में आपके जो पानी लेने की स्पीड होती है ना मशीन की, वो भी इंक्रीज़ होती है क्योंकि कचरा नहीं होगा तो पानी की स्पीड थोड़ी बहुत बढ़ेगी। और यहाँ पर मैं ये शॉपर लगा रही हूँ ताकि ये इसका जो भी पेस्ट गिरे तो कवर ख़राब ना हो। आप चाहें तो कोई भी पुराना कपड़ा भी रख सकते हैं।
ठीक है जी, अब मैं यहीं पर इसकी क्लीनिंग करूँगी। अगर आपके पास इसको बाहर निकालने का कोई आसान सा तरीका मौजूद है तो उसको बाहर निकाल के साफ़ करेंगे तो बहुत ईजी रहेगा, अदरवाइज़ आप इसको ऐसे भी क्लीन कर सकते हैं। ठीक है, बहुत अच्छे से क्लीन कीजिएगा क्योंकि मेरे घर का पानी बहुत साफ़ है तो इस वजह से इतना गंदा नहीं हुआ है अभी भी। ओके जी, इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया था। एंड then इस वाटर पाइप को भी हम क्लीन करेंगे इसी ही ब्रश और इसी ही मिक्सचर के साथ। ठीक है, तो मैंने कर लिया था। एंड then अब इसको हम वॉश करेंगे। सिंपल सा हम जो इसका टैप है वो चला देंगे तो इसमें पानी आ जाएगा और इसकी क्लीनिंग हो जाएगी। ओके जी, और यहाँ पर आपने मशीन पर भी इस जो है ना Inlet filter में भी थोड़ा सा पानी ऐड कर लेना है, ज़्यादा मत करिएगा, थोड़ा सा कर लेना है ताकि अच्छे से मिक्सचर मतलब रिमूव हो जाए। और देखें, अब कोई भी आप साफ़ कपड़ा लेकर जो आपने मशीन के लिए रखा होता है स्पेशली, उससे इसको ना अच्छे से वाइप कर दीजिएगा। पानी का एक कतरा भी ना रहे पीछे, अदरवाइज़ आपकी मशीन के मतलब जंग लगने का ख़तरा है। मैंने इसको बहुत अच्छे से क्लीन किया था, एक नहीं दो तीन बार किया था, because भाई अगर automatic washing machine है ना आपके पास तो आपको बहुत प्यारी होगी, यकीनन आपको पता होगा, क्योंकि इतना सारा काम इसने हमारा संभाला हुआ है, कपड़े धोकर देती है हमें सारे के सारे खुद, तो इसका ख्याल रखेंगे तभी ये हमारा ख्याल रखेगी, अदरवाइज़ मतलब ये नहीं चल पाएगी ज़्यादा। अच्छा, माशाअल्लाह ज़रूर बोल दीजिएगा आप। इसको मैंने अच्छे से, मैंने बताया ना कि अंदर तक क्लीन किया था, हालांकि मैंने शॉपर रखी थी ताकि ज़्यादा पानी नीचे ना जाए, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत तो चला गया था, तो इसलिए मैंने बहुत अच्छे से इसको वाइप कर दिया था। और ये कपड़ा भी मेरे पास ऐसा था ना कि सारा पानी एब्जॉर्ब कर रहा था। और अब बारी है इसको वापस जो है ना इसके टैप को लगाने की, इसके पाइप को लगाने की। तो इसको हम यहाँ पर सेट कर देंगे। बहुत अच्छे से इसको भी साफ़ कीजिएगा ताकि जो हमने मिक्सचर लगाया था वो अच्छे से मतलब क्लीन हो जाए। और इसकी क्लीनिंग के बाद आप खुद देखेंगे कि पानी की स्पीड जो है ना थोड़ी बहुत इंक्रीज़ हुई होगी। ओके, इसको अच्छे से आपने फिट कर लेना है एंड then machine को बस वापस अपनी जगह पर रख देना है। और इसके टैप को जो है ना ओपन करना मत भूलिएगा, ऐसा ना हो आपको याद ही ना आ रहा है और नेक्स्ट टाइम जब आप मशीन लगाएं तो आप परेशान हो जाएं कि पानी क्यों नहीं आ रहा। ठीक है जी, I hope आपको अच्छे से समझ आ गई होगी कि कैसे Inlet filter clean होता है। And thank you for watching my video. Goodbye.